Hello friends, nursing academy में आपका हार्दिक स्वागत है। एक बार फिर NORCET ACADEMY आपके लिए आपके लिए लेके आए हैं NORCET EXAM प्रिपरेशन के इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि paediatric सब्जेक्ट से रिलेट करते हैं। कल ही मैंने part one paediatric important bullet points share किए थे आप लोगों के बीच में, तो आपका जो रेस्पॉन्स था वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी ज़्यादा उसके अंदर व्यूज़ देखने को मिले हैं। तो इसीलिए कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ paediatric important bullet point part 2। आशा करता हूँ कि आप लोगों की सबकी पढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी NORCET EXAM की, जो कि बहुत जल्दी ही कंडक्ट होने वाला है। तो आइए अपन देखेंगे कुछ बुलेट पॉइंट के बारे में, जो कि आप अभी लास्ट लास्ट समय में देखेंगे तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो आप ज़रूरी इस पूरे ज़रूर पूरे वीडियो को देखिएगा, यानी एक भी पॉइंट मिस नहीं करेगा, क्योंकि क्या पता वही पॉइंट एग्ज़ाम के अंदर पूछ लिया जाए। ठीक है, तो आज अपन देखते हैं कंटिन्यू अपने पॉइंट्स को। सबसे पहला अपना पॉइंट है common accidental injury at age. Different different age होती है paediatric के अंदर, उनमें कौन कौन सी ऐसे कॉमन कॉमन इंजरी होती है एक्सीडेंटल इंजरी, उसके बारे में देखेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं आपको इसकी शुरुआत करने से पहले बताना चाहूँगा कि जो एडोलेसेंस होती है, एडोलेसेंस के अंदर जो most common cause of death होती है वो क्या होते हैं, एक्सीडेंट होते हैं। जो आरटीए होता है वो RTA road traffic accident most commonly adolescent age के अंदर देखी जाती है और मोस्ट कॉमन कोज है डेथ का। ये एग्ज़ाम के अंदर ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, तो सबसे पहले अपन देखेंगे इन्फेंट। इन्फेंट में जो मोस्ट मोस्टली जो इंजरी होती है वो फॉल की वजह से, बर्न, कट या फिर फॉरेन बॉडी एस्पायरेशन बहुत ही ज़्यादा इन्फेंट के अंदर देखे जाते हैं। इसके बाद में अपन बात करें टॉडलर की या फिर प्री स्कूलर, दोनों की बात करते हैं कंबाइनली, तो देखते हैं कि इनके अंदर स्पॉट इंजरी ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके बाद आरटीए, पॉइजनिंग और पॉइजनिंग के बाद ड्राउनिंग, ड्राउनिंग भी और पॉइजनिंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है इस एज के अंदर। ठीक है, इसके बाद अपन देखें स्कूलर्स, जो स्कूलर्स होते हैं उनके अंदर मोस्ट कॉमनली आरटीए होता है। इसके बाद बाइट्स, ठीक है, स्नैक्स बाइट, डॉग बाइट्स, ये चीज़ें। इसके बाद में स्पोर्ट्स इंजरी, ये सारी चीज़ें स्कूलर्स के अंदर देखने को मिलती हैं। इस पूरे कंटेंट में से इम्पोर्टेंट चीज़ वही मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी कि एडोलेसेंस के अंदर जो most common cause of death होता है दैट इज़ एक्सीडेंट. ठीक है, और टॉडलर के अंदर पॉइजनिंग और ड्राउनिंग का ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ठीक है, और इन्फेंट के अंदर फॉरेन बॉडी एस्पायरेशन का ज़्यादा चांसेस रहते हैं। इसके बाद में अपन देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड देखिए, sequence of step for neonatal resuscitation, ठीक है। ये प्रीवियसली जो एग्जाम हुआ था अभी प्रीवियसली में जीएमसीएच का हुआ था, जीएमसीएच के अंदर भी एक क्वेश्चन पूछे पुटअप किया गया था, sequence of steps for neonatal resuscitation. जो नियोनेटल रिसक्सिटेशन होता है उसके अंदर जो सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स होता है केयर करने का वो होता है टी ए बी सी, ठीक है। सबसे पहला टी का मतलब यहाँ पे डिनोट करता है टेम्परेचर को, ए यहाँ पे एयरवे, बी मतलब ब्रीथिंग और सी मतलब सर्कुलेशन। तो जो सीक्वेंस होगा वो क्या होगा, टी ए बी सी होगा, ठीक है। माइंड में बिठा लेना, ए बी सी से पहले क्या आ रहा है, टी आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर नियोनेट पूछा जाए एग्जाम के अंदर तो सी तो अपने को तुरंत ही टी ए बी सी लिखना है। इसके बाद में देखिए चिल्ड्रन के अंदर जो पेन स्केल होती हैं, ठीक है, जिसके अंदर चिल्ड्रन के अंदर असेस की जाती है उसको अपन बोलते हैं Wong Baker faces pain rating scale. इसके अंदर आप देख सकते हो इसकी रेटिंग स्केल कैसे बनी हुई है। देखिए इस तरह से टेन पॉइंट बने हुए हैं। ये जो फेस है इस फेस के आधार पे अपन उस चिल्ड्रन के अंदर असेस कर सकते हैं कि उनकी पेन की इंटेंसिटी कितनी है, ठीक है। तो ये स्केल है, देखिए जीरो पे नो हर्ट, टू पे इसका फेस देखिए थोड़ा सा डल हो रहा है, हर्ट लिटिल बिट, फिर हर्ट मोर, थोड़ा सा मोर, फिर इवन मोर, होल मोर, और इस तरह से लास्ट में मतलब इसे आंसू जैसे निकलने लग जाते तो टेन पॉइंट पेन होता है, ठीक है। तो इस तरह से पेन की इंटेंसिटी अपन पता लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट देखेंगे अपन फाइव क्लीन टेक्निक्स, ठीक है। फाइव क्लीन टेक्निक्स होती हैं, ठीक है। अगर होम डिलीवरी हो रही है या फिर इसे डिलीवरी कंडक्ट करवा रहे हैं तो किन चीज़ों पे अपने को मोस्ट प्रोबेबली ध्यान रखना चाहिए, that is five clinic clean technique, ठीक है। सबसे पहला फाइव सी भी बोलते हैं इसको, ठीक है। फर्स्ट है clean hands, next clean delivery surface, इसके बाद में clean cord care, next clean blade और नेक्स्ट है क्लीन कॉर्ड टाई, है ना। हैंड सही होना चाहिए, डिलीवरी जहाँ पे भी कंडक्ट करवा वो सरफेस सही होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, कॉर्ड केयर सही होना चाहिए, ठीक है, उसकी कटिंग भी सही तरह से होनी चाहिए। इसके बाद में जो ब्लेड अपन यूज कर रहे हैं कॉर्ड कट के लिए वो वो भी क्लीन होना चाहिए। उसके बाद में अपन जो टाई कर रहे हैं जो टाई भी क्या होता है क्लीन होना चाहिए, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि बाद में जो इन्फेक्शन के जो चांसेस है, इन्फेक्शन रेट है वो क्या होगी, कम होगी, ठीक है। इसके बाद अपन देखेंगे फ्रेंड्स ऑप्थेल्मिक नियोनेट्रम के बारे में थोड़ा सा व्यू अपन देखेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं या पूछे जाएंगे। उन्हीं पॉइंट को मैंने यहाँ पे बताया, वरना ऑप्थेल्मिक नियोनेट्रम तो बहुत बड़ी डिजीज है अपने आप में। तो सबसे पहले अपन देखेंगे ऑप्थेल्मिक नियोनेट्रम मीन्स इसको कंजक्टिवाइटिस भी बोलते हैं, ठीक है। नियोनेट के अंदर जो कंजक्टिवाइटिस होती है दैट इज़ ऑप्थेल्मिक नियोनेट्रम। ये जो होती है मोस्ट कॉमनली जो first three weeks of life है ना, first twenty one days of life होती है उसके अंदर होते हैं ऑप्थेल्मिक नियोनेट्रम, उसको ऑप्थेल्मिक नियोनेट्रम बोलेंगे। मोस्ट कॉमन जो ऑर्गेनिज्म होता है, यहीं से क्वेश्चन अपना स्टार्ट हो जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन होता है मोस्ट कॉमन ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है नियोनेट ऑप्थेल्मिक नियोनेटरम के लिए that is chlamydia trachomatis ठीक है। इसके बाद में very most severe and rare causative organism कौन सा है? निजेरिया गोनोरिया। गोनोरिया जो होता है वो मोस्ट सीवियर कंडीशन होती है, ठीक है, और ये बहुत ही रेयरली होता है। इसके बाद में अपन बात करेंगे कि अगर conjunctivitis, purulent conjunctivitis within forty eight hours is due to gonorrhoea, ठीक है। इसके बाद में अपन देखेंगे after five days of life due to chlamydia, ठीक है। फाइव डेज के बाद में अगर इन्फेक्शन इसे देखने को मिलता है तो वो उसको क्लेमाइडिया के लिए अपन सस्पेक्टेड करेंगे, ठीक है। इसके बाद में अपन देखेंगे मंगोलियन स्पॉट। मंगोलियन स्पॉट क्या होता है, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि ये कब डिसअपियर होता है या फिर ये मंगोलियन स्पॉट क्या होता है, ठीक है। तो मंगोलियन स्पॉट क्या होता है, एक तरह का बर्थ मार्क है, ब्लूइश ब्लैक बर्थ मार्क है, जो कि कहाँ पे होता है, मेनली जो सेक्रल रीजन होता है अपना, ठीक है, सेक्रल रीजन और बटेक्स के वहाँ पे होता है। और यह वन टू टू ईयर्स की एज एज तक आते आते क्या होता है, डिसअपियर हो जाता है, ठीक है। तो मंगोलियन स्पॉट क्या है, एक तरह का बर्थ मार्क है जो कि सेक्रल और बटेक्स रीजन में होता है और ये वन टू टू ईयर्स की एज तक आते आते क्या होता है, ये डिसअपियर हो जाता है, ठीक है। तो डिसअपियर से रिलेटेड मेनली क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम के अंदर कि मंगोलियन स्पॉट कब डिसअपियर होते हैं, तो one to two years of life, ठीक है। इसके बाद में अपन नेक्स्ट देखेंगे फेलियर टू थ्राइव। सीधा ही टर्मिनोलॉजी आ गया एग्जाम के अंदर कि what is the meaning of failure to thrive. तो फेलियर टू थ्राइव कंडीशन यहाँ पे चिल्ड्रन के हिसाब से देखते हैं तो इसका मतलब ये होता है it is a condition in which infant and children not only fail to gain weight but also may lose it. ऐसी कंडीशन जिसके अंदर जो इन्फेंट होते हैं, चिल्ड्रन होते हैं, उनका वेट गेन नहीं हो रहा है बल्कि उनका वेट बहुत ज़्यादा ही लॉस हो रहा है, इसको अपन बोलेंगे फेलियर टू थ्राइव, मतलब उस चीज़ को वो मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। नियोनेट या फिर इन्फेंट होता है वो उस चीज़ को क्या मैनेज नहीं कर पा रहे, उसको अपन बोलेंगे फेलियर टू थ्राइव। इसके बाद देखिए blood glucose level, blood glucose level की बात करेंगे नियोनेट की अपन, तो सबसे पहले इसके अंदर दो कंडीशंस हैं। सबसे पहले एट बर्थ, एट बर्थ पर जो ब्लड ग्लूकोज लेवल होता है वो forty to sixty M G per D L होता है। सीधा ही एग्जाम के अंदर पूछा पूछा जाएगा कि Blood glucose level of neonate at birth होता है forty to sixty M G per D L. और इसके बाद में अगर सेकंड क्वेश्चन में ऐसा पूछा जाए कि वन डे ओल्ड न्यूबॉर्न या वन डे ओल्ड नियोनेट का ब्लड ग्लूकोज लेवल कितना होगा तो कितना होता है fifty to ninety M G per D L. ठीक है, एट बर्थ पे फोर्टी टू सिक्सटी होगा और वन डे एक दिन के बाद में कितना होगा fifty to ninety M G per D L होगा ब्लड ग्लूकोज लेवल। ठीक है, इसके बाद में अपन कुछ पॉइंट के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है child can withhold and postpone his bowel movement at three years of age. ठीक है, थ्री इयर्स ऑफ एज तक जो चाइल्ड होता है वो बोवेल जो मूवमेंट होते हैं उनको पोस्टपोन कर सकता है। ठीक है, सीधा एक क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम के अंदर, कौन सी एज पे जो चाइल्ड होता है वो बोवेल मूवमेंट को विदहोल्ड और पोस्टपोन कर सकता है, that is three years of age. इसके बाद में अपन बात करेंगे फोरामेन ओवेल की। तो फोरामेन ओवेल यूजुअली जो बर्थ होता है उसके कुछ ही समय में क्या होता है, बंद हो जाता है। तो किसकी वजह से होता है, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ सकते हैं थोड़ा सा डीप, तो उसको देखना। हीमोडायनामिक चेंजेस की वजह से, haemodynamic changes related to respiration, respiration से रिलेटेड हीमोडायनामिक कुछ चेंजेस होते हैं, उसकी वजह से ये क्या होता है, क्लोज हो जाता है। ठीक है, उन चेंजेस के अंदर अपन देखते हैं कि वहाँ पे क्या होता है, जो increased pulmonary blood flow, pulmonary blood flow बहुत इंक्रीज हो जाता है, उस इंक्रीज होने की वजह से क्या होता है, फोरामेन ओवेल तुरंत ही बंद हो जाता है। ठीक है, <coughs> तो एग्जाम के अंदर सीधा क्वेश्चन आता है कि क्या रीजन रहता है, that is haemodynamic changes related to respiration. और भी डीप में देखें तो इंक्रीज्ड पल्मोनरी ब्लड फ्लो की वजह से। इसके बाद में अपन थर्ड पॉइंट देखेंगे। थर्ड पॉइंट के अंदर क्या है, deficiency of vitamin E in mother में कोज प्री मैच्योरिटी। प्री मैच्योरिटी एक कोज के अंदर क्या आता है, विटामिन ई भी आता है। अगर विटामिन ई की कमी है मदर के अंदर तो वो प्री मैच्योरिटी को कोज कर सकता है। ठीक है, इसके बाद में अपन फोर्थ पॉइंट पे बात करेंगे dilution of adrenaline for neonate. ये भी एग्जाम के अंदर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो एड्रीनलिन का जो डाइल्यूजन होता है वो नियोनेट के लिए कितना होता है, तो one is to ten thousand ना, one is to ten thousand का रेशियो रहता है एड्रीनलिन के डाइल्यूजन का। इसके बाद में अपन नेक्स्ट पॉइंट बात करेंगे fifth point, water content into breast milk. Breast milk के अंदर वाटर कंटेंट कितना होता है, eighty eight percent water content होता है ब्रेस्ट मिल्क के अंदर। ठीक है, इसके बाद अपन बात करेंगे लंग्स एल्वियोलाई की। जो लंग्स जो होता है उसके अंदर जो एल्वियोलाई होती है, ठीक है, स्मॉलेस्ट सेल जो होती है एल्वियोलाई, उसके अंदर दो टाइप की सेल्स होती हैं, एक टाइप वन होती है और एक टाइप टू होती है। तो टाइप वन होती है वो नाइन्टी नाइन परसेंट होती है, ठीक है, नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है, नाइन्टी फाइव परसेंट होती हैं जो कि गैस एक्सचेंज में काम आती हैं। और उसके बाद जो टाइप सेकंड होती है वो फाइव परसेंट होती है, किस में काम आती है, यह सर्फेक्टेंट जो होते हैं, जो सर्फेक्टेंट होते हैं उन सर्फेक्टेंट को, को सेक्रेट करने में काम आता है। ठीक है, तो लंग्स जब मैच्योर नहीं होते तो उस समय क्या होता है, सर्फेक्टेंट सेक्रेट नहीं हो पाते और जो नियोनेट होता है उसका मतलब बर्थ के बाद में बर्थ एस्पेक्ट से होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए component of K M C. K M C मतलब kangaroo mother care. Kangaroo mother care के अपन कुछ कंपोनेंट देखेंगे। उन कंपोनेंट के अंदर सबसे पहले अपन देखेंगे मेजर कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं। ठीक है, अपन सिर्फ इसमें क्विक रिव्यू देख रहे, देख रिव्यू देख रहे हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पहले जो कंपोनेंट्स होते हैं मेजर कंपोनेंट के एम सी के, फर्स्ट होता है स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट, है ना, इसमें स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट बच्चे को मदर के पास में रखा जाता है। और इसके अंदर सेकंड कंपोनेंट है that is exclusive breast feeding.
एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग, ठीक है। तो दो कंपोनेंट है मेजर के एम सी के। इसके बाद में ड्यूरेशन, के एम सी का जो ड्यूरेशन होता है वो थ्री आवर्स से लगा के टेन या फिर ट्वेल्व आवर्स तक हो सकता है ना। थ्री आवर्स से लगा के टेन या ट्वेल्व आवर्स तक करते हैं। और जो मिनिमम ड्यूरेशन होता है कि इतने समय के लिए अपने को के एम सी प्रोवाइड करवानी है, स्किन टू कॉन्टैक्ट करवाना ही है, दैट इज़ वन आवर्स. कितना होता है? वन आवर। तो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि minimum duration of K M C that is one hours, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करेंगे यहाँ पे ब्रेस्ट मिल्क के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रेस्ट मिल्क से हर एक एग्जाम के अंदर मोस्ट ऑफ क्वेश्चन पूछा ही जाता है, ठीक है। तो ब्रेस्ट मिल्क की अपन बात करेंगे तो सबसे पहला आता है types of milk. Types of milk के अंदर सबसे पहला मिल्क होता है दैट इज़ कोलेस्ट्रम, है ना। कोलेस्ट्रम आप, आप लोग कोलेस्ट्रम के बारे में पढ़ा होगा। कोलेस्ट्रम जो मिल्क होता है दैट इज़ येलोइश होता है, बहुत ही थिक होता है, ठीक है। और ये जो फर्स्ट, अ, पहले दिन से लगा के, अ, ती-, तीसरे दिन तक, थर्ड डे ऑफ डिलीवरी तक, अ, सेक्रेटेड होता है, ठीक है। और ये जो कोलेस्ट्रम होता है, ठीक है, कोलेस्ट्रम के अंदर हाई अमाउंट में एंटीबॉडीज होती है। It content high amount of antibody, कौन सी? आई जी ए, ठीक है, आई जी ए। और इसके बाद में प्रोटीन भी हाई अमाउंट के अंदर होता है, कार्बोहाइड्रेट भी हाई अमाउंट के अंदर होता है। और इस कोलेस्ट्रम के अंदर एक खासियत होती है कि इसके अंदर जो फैट का जो अमाउंट होता है वो काफ़ी लो होता है, ठीक है, लो अमाउंट ऑफ फैट होता है। इसके बाद में अपन बात करेंगे फोर मिल्क की। तो फोर मिल्क जो होता है वो डाइल्यूटेड मिल्क होता है, ठीक है, जो कि मतलब जब फीडिंग, अ, करवाते हैं तो फीडिंग की स्टार्टिंग में, बिगनिंग ऑफ फीडिंग में फोर मिल्क मिल्क सेक्रेट होता है, ठीक है। इसके अंदर हाई अमाउंट में वाटर होता है, डाइल्यूटेड होता है ना, इसलिए वाटर होता है, प्रोटीन होता है, विटामिन, शुगर, ये सारे कंटेंट उसके अंदर होते हैं फोर मिल्क के अंदर। इसके बाद में अपन बात करेंगे ट्रांजिशनल मिल्क। तो ट्रांजिशनल मिल्क वो थर्ड डे लगा के फिफ्टीन डेज ऑफ डिलीवरी तक जो सेक्रेट होता है दैट इज ट्रांजिशनल मिल्क. इसके बाद में अपन बात करेंगे four types, that is hind milk. Hind milk जिसके अंदर फैट और एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है, दैट इज़ हिंड मिल्क, ठीक है। तो ये अपन मिल्क के बारे में हो गया। इसके बाद में अपन बात करेंगे कुछ पॉइंट हैं ब्रेस्ट फीडिंग से रिलेटेड। सबसे पहले देखेंगे average energy value of human milk. जो ह्यूमन मिल्क होता है उसकी एवरेज एनर्जी कितनी होती है, ठीक है, एनर्जी कितना देता है, तो सत्तर सेवेंटी किलो कैलोरी पर हंड्रेड एम एल ऑफ मिल्क के अंदर सत्तर किलो कैलोरी कैलोरीज होती हैं, ठीक है। तो सेवेंटी मिल्क रिक्वायरमेंट कितनी होती है इन्फेंट की? इन्फेंट की जो मिल्क रिक्वायरमेंट होती है वो होती है one fifty M L पर के जी बॉडी वेट, एक सौ पचास एम एल बॉडी वेट के पर के जी के हिसाब से उसके क्या होता है रिक्वायरमेंट होती है इन्फेंट की, ठीक है। इसके बाद में बात करेंगे water content in breast milk. तो water content in breast milk कितना होता है? एटी एट परसेंट होता है, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करेंगे प्रोटीन कंटेंट। तो प्रोटीन जो होता है, ठीक है, ह्यूमन मिल्क और काउ मिल्क में डिफ्रेंशिएट करके अपन यहाँ पे देखेंगे कि जो प्रोटीन होता है वो ह्यूमन मिल्क के अंदर जो प्रोटीन कंटेंट होता है that is lacto albumin. क्या होता है? सीधा ही क्वेश्चन आ सकता है, ह्यूमन मिल्क के अंदर जो प्रोटीन होता है कौन सा होता है? That is lacto albumin. और काउ मिल्क के अंदर जो प्रोटीन होता है that is casein, casein C A S C I N, casein, ठीक है। इसके बाद में कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं ब्रेस्ट मिल्क के अंदर जिसकी वजह से जॉन्डिस हो सकता है, और उन फैक्टर्स का फर्स्ट नाम है प्रेग्निडियोल। क्या है? प्रेग्निडियोल। और सेकंड है बीटा ग्लूकोयूरोनिडेज, ये भी एग्जाम के अंदर पूछा गया है, ठीक है। तो प्रेग्निडियोल और बीटा ग्लूकोयूरोनिडेज की वजह से जॉन्डिस हो सकता है बच्चे के अंदर ब्रेस्ट मिल्क के कारण, ठीक है। तो आज के अपना वीडियो यहीं तक था, इसी को अपन कंटिन्यू करेंगे कल, फिर से कल या फिर डे आफ्टर टुमारो जब भी देखेंगे, ठीक है। तो अपन कंटिन्यू करेंगे पीडियाट्रिक के कुछ पॉइंट को ही कंटिन्यू करेंगे। तो इन पॉइंट्स को आप अच्छे से पढ़ लेना, अच्छे से समझ लेना। अगर कोई भी आपको दिक्कत आती है तो आप तुरंत ही कमेंट बॉक्स के अंदर डाल सकते हैं, या फिर इसमें आपको लगता है कि कोई मॉडिफाइड हो सकता है किसी डाटा के अंदर, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसको क्लेरिफाई कर लूँगा आप लोगों तक। और best of luck for your next exam, और अच्छे से अच्छे पढ़ाई कीजिए। Thank you so much everybody.